जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। सबसे पहले आपको आज हम बोलेंगे, जो भी stet वाले हैं, जो stet पेपर टू दिए हैं, वो अगर सो के उठे हैं तो सबसे पहले अच्छे से बैठ जाए। हो सकता है कि आपको टेंशन हो और टेंशन में आप खाना खाना भी भूल जाएं। जो stet पेपर टू का एग्जाम जो 6 मार्च को एग्जाम दिए, उनके लिए ये दुखद खबर है। और साथ में इतना ही नहीं, इसके चक्कर में सातवां चरण बिहार शिक्षक बहाली भी लेट हो गया। और एक तरफ नहीं बल्कि दूसरी तरफ कहें तो मुख्यमंत्री जी का सपना पूरा हो गया कि बहाली टल गई। क्योंकि मुख्यमंत्री जी भी नहीं चाहते हैं कि बहाली हो। क्यों चाहेंगे बहाली हो? इसीलिए नहीं चाहते बहाली हो क्योंकि उनका भी पंचवर्षीय योजना है। मैं फिर से बोलूंगा, जिस प्रकार आप हम, हम बेरोजगारों के लिए आवाज उठाते हैं, जिस बेरोजगारी का तमगा आप लिए हुए हैं इस नेताओं के कारण, अब आप नौकरी के लालसा में है कि नौकरी हो जाए, उसी प्रकार नेताओं का भी इच्छा होता है कि अगले विधानसभा में, अगले लोकसभा में हम मंत्री बन जाएं। तो बहाली भी उसी प्रकार पंचवर्षीय हो गया। तो मैंने एक लाइन लिखा है, मुख्यमंत्री जी का सपना हुआ पूरा, यानी वाकई में मुख्यमंत्री जी का जो सपना था। और आपको पता है हमारे जो माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश बाबू जी जो है वो इंजीनियर साहब हैं और वो जिद्दी भी हैं और वो सातवां चरण करना ही नहीं चाहते हैं। आप कैबिनेट पे कैबिनेट बैठक देख लिए होंगे, लेकिन बहाली पे आप बात नहीं होगा है। ये बस इतना बोलते हैं कि 2023 जो साल होगा बहालियों का साल होगा, नियुक्तियों का साल होगा। अब देखना है क्या होता है। उसी कड़ी में सातवां चरण बिहार शिक्षक बहाली अभी नहीं, ऐसा मैंने क्यों लिखा, ये लिखने के पीछे मेरा प्रायोजन क्या था? इसके पीछे यही था, क्योंकि आपको पता है कि पटना हाईकोर्ट के द्वारा आदेश दिया गया था कि कॉमर्स वाले का, यानी जो वाणिज्य संकाय वाले हैं, मैं इसको मिटा रहा हूं, ध्यान दीजिए। मैंने ऐसा क्यों बोला कि सातवां चरण बहाली अभी नहीं होगा, क्योंकि पटना हाईकोर्ट का आदेश है कि बहाली से पहले आप वाणिज्य संकाय के जो भी हैं कॉमर्स वाले, उनका stet लीजिए। क्या लीजिए? stet। मैं फिर से बोल दूं, जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं वो समझ में उनको आएगा। stet, stet लीजिए। अब ये stet किसका हुआ था? पेपर टू वाले का हुआ था, पेपर टू। और पेपर टू कौन देंगे पता है ना? जो बीकॉम के साथ प्लस एमकॉम किए होंगे यानी पीजी, और उसके साथ में जो बीएड किए हैं वही stet का पेपर टू देने के एलिजिबल थे और हैं। तो पेपर टू का फॉर्म भरा गया 6 मार्च को, अच्छे से एग्जाम भी हुआ। 6/3/2023 को इसका एग्जाम कंडक्ट कराया गया, अलग अलग सेंटरों में, अलग अलग जिलों में, लेकिन ऑनलाइन मोड में, कंप्यूटर पे पहली बार बिहार में एग्जाम हुआ। लेकिन अब इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया है।
रद्द कर दिया गया। ये जो stet जो हुआ था पेपर टू, किसका? कॉमर्स वाले का, यानी वाणिज्य संकाय वाले का, तो इसके पेपर को कैंसिल कर दिया गया है। अब पुनः एग्जाम होगा। तो कहाँ कहाँ, किन जिलों, किन जिला का ये रद्द किया गया पहले ये जानिए। अड़तीस जिला का रद्द नहीं हुआ है। जिस भी जिला में एग्जाम था पेपर टू वाले का, उसमें दो जिला का रद्द किया गया है, बस दो जिला। अब वो दो जिला कौन सा है वो देख लीजिए भैया, वो भी आपको हम बता ही देते हैं। सभी लोग परेशान बिल्कुल नहीं होना है, स्किप वीडियो मत कीजिएगा, फिर छूट जाएगा तो फिर बोलिएगा सर बताया नहीं। दो जिला में एक हो गया छपरा जिला, छपरा, आ एक जिला है आपको मैं बता दूं, एक है पटना, पटना जिला। दो जिला, और दो जिला में भी सभी सेंटर का नहीं, छपरा जिला में एक सेंटर है, मैं बता दूं, यहां मैं लिख देता हूं भी, जिनका भी ये सेंटर है ध्यान से पढ़ लीजिए, भी Bhargav private limited, private limited, Basadhi Bhawan, जिनका भी सेंटर है ध्यान से सुन लीजिए, बसाढ़ी भवन, बसाढ़ी भवन ध्रुव, जिनका होगा वो कमेंट में अवश्य लिखिएगा, ये दुखी की बात है। ध्रुवदेव नगर ऐसे करके है, bypass road, bypass road, Ramnagar, Chhapra, यानी ये सेंटर का नाम है। छपरा में एक सेंटर है, उस सेंटर का नाम भी भार्गव प्राइवेट लिमिटेड, बसाढ़ी भवन, ध्रुवदेव नगर, बाईपास रोड, रामनगर, छपरा। यहाँ पे जो इस सेंटर पर जो एग्जाम हुआ था, इस सेंटर पर जो एग्जाम हुआ था, इस सेंटर पे प्रथम पाली, प्रथम पाली में, द्वितीय पाली में, यानी द्वितीय शिफ्ट में और तृतीय पाली में, तीनों शिफ्ट को कैंसिल किया जाता है। छपरा जिला के इस सेंटर पे जो तीन पाली में एग्जाम हुआ, तो इस सेंटर का, छपरा जिला के इस सेंटर का ही पेपर टू वाले का रद्द किया गया है, ठीक है। एक है पटना, पटना में सभी सेंटर का नहीं बल्कि पटना में एक सेंटर है, वो भी जान लीजिए। इस सेंटर का नाम है prime test education private limited, Ranipur, Patna. जिनका भी सेंटर पे STET पेपर टू कॉमर्स वाले का जो एग्जाम छः तीन को हुआ है, उनका भी एग्जाम कैंसिल किया गया है। लेकिन, लेकिन ये भी जान लीजिए सभी शिफ्ट का नहीं हुआ है। ये जो पटना वाला सेंटर है प्राइम टेस्ट पे, यहाँ पे किया गया है दूसरी, जिसका भी द्वितीय पाली था और तृतीय यानी, यानी तीसरा शिफ्ट, तृतीय शिफ्ट, पहला शिफ्ट वाले का नहीं बल्कि द्वितीय और तृतीय यानी सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट वाले का पटना, पटना वाले इस सेंटर पे कैंसिल किया गया है। अब बोलेंगे सर पहली वाली जो prime test education private limited जो यहाँ हुआ था पटना में, तो पहला शिफ्ट का नहीं हुआ कैंसिल, बिल्कुल नहीं। जो सूचना आई है उनमें पहला शिफ्ट का नहीं हुआ है इस सेंटर पे, दूसरा और तीसरा शिफ्ट का हुआ है। लेकिन छपरा जिला का जो ये सेंटर है, इस सेंटर पे तीन पाली का एग्जाम कैंसिल हुआ, प्रथम, द्वितीय और तृतीय, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। इसका परिणाम, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले आप। इसका परिणाम ये हुआ, और दूसरी बात, इसका फिर से एग्जाम कंडक्ट होगा, फिर से आपका एडमिट कार्ड आएगा, अलग से कोई फी नहीं देना है। अब लेकिन कब होगा ये किसी को पता नहीं है। इसका मतलब है कि होगा, एक महीना तो लग ही जाएगा, फिर आपको लेट लतीफा होगा, फिर रिजल्ट में भी लेट होगा। और पटना हाई कोर्ट का आदेश है कि बहाली हो उससे पहले, उससे पहले क्या हो, आपका कॉमर्स वाले जो प्लस टू के Teacher बनेंगे वाणिज्य संकाय का, उनका पेपर कंडक्ट हो, रिजल्ट आ जाए, उसके बाद ही सातवां चरण बहाली हो। ये पटना हाई कोर्ट का आदेश है। इसका मतलब है कि एक तरफ इधर लेट होगा और दूसरे तरफ बहाली में लेट होगा। ये रिसिप्रोकल, रिसिप्रोकल मतलब क्या बोलते हैं इसको, जैसे एस टी ई टी का ये है, ये एस टी ई टी का एग्जाम हुआ, इसमें अगर लेट होगा चूंकि कैंसिल हुआ है, इसका डायरेक्टली प्रोपोर्शन है क्या, सातवां चरण बहाली। अगर साइंस के स्टूडेंट होंगे समझ गए होंगे, सातवां चरण बहाली, चूंकि पटना हाईकोर्ट का आदेश है, पहले S T T paper two हो, वाणिज्य वाले का रिजल्ट आ जाए उसके बाद ही बहाली होगा, तो इसमें लेट होगा तो सातवां चरण में लेट होगा, है ना। और नीतीश जी चाहते भी बहाली नहीं है, चूंकि 24 में उनका लोकसभा है, 2024 के फरवरी मार्च में होगा, है ना। तो सरकार कहती है 2023 के लास्ट तक, 2023 के लास्ट तक या नवंबर दिसंबर तक हम बहाली देंगे। तो ऐसे भी देखिए लेट होगा, एक दो महीना इसमें लगेगा रिजल्ट आने में, यानी मई जून इसमें चल जाएगा, तो इसका मतलब है अक्टूबर नवंबर में जाके 23 में बहाली आएगा। तो अब भी घर में बैठे नहीं रहिए, सरकार को जगाइए और जल्द से जल्द बोलिए कि एग्जाम लेने के लिए, एग्जाम जैसे ही होगा पेपर टू का तभी आपका बहाली दिखेगा। अब इसका साफ मतलब है कि बहाली में आपका लेट होगा, ये सच्चाई है और सच्चाई से आप भाग नहीं सकते हैं, ठीक है। और इसमें कोई आपको लेट नहीं लगाता, ना मैं ना कोई। ये रद्द हुआ है तो कोई मैं रद्द तो नहीं कहा, अब ये कोर्ट में जाएगा मामला, है ना। तो सातवें चरण की बहाली में लेट हुआ है और हमारे नीतीश जी का सपना भी पूरा हो गया जो वो चाहते थे कि बहाली में लेट हो। और आप लोगों के लिए बहुत दुखद वाली बात है, तो इस चीज़ को समझिए और अब भी एकजुट होइए, ठीक है। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।